ओके, तो पिछली वीडियो मैंने BACHELORS in Germany के ऊपर डाली थी, उसमें मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया था कि पहले आपको लैंग्वेज करनी होती है और बेहतर यही है कि आप जर्मनी आकर लैंग्वेज करें, फिर आपको लैंग्वेज करके aufnahmeprüfung देना पड़ता है, एक टेस्ट होता है। तो बहुत सारे बच्चों ने नीचे कमेंट करा था कि aufnahmeprüfung और स्टूडियनकोलेग क्या क्या होता है। तो इस वीडियो में मैं aufnahmeprüfung के बारे में आपको सारी डिटेल्स बताता हूँ और अगली वीडियो में फिर हम स्टूडियनकोलेग के ऊपर बात करेंगे। तो पहले मैं कॉफ़ी पी लूँ, डिटेल वीडियो है तो घर जाके बात करते हैं या कहीं बैठ के, है ना। जब आप pakistan में लैंग्वेज सीखते हैं तो आप बस वो 4 घंटे आप अपने लैंग्वेज स्कूल में लैंग्वेज सीखते हैं और उसके बाद अपने घर चले जाते हैं और आप वो प्रैक्टिस नहीं करते, और यहाँ आते हैं और प्रैक्टिस करते हैं तो आपको वो बहुत ज़्यादा बेहतर तरीके से लैंग्वेज आती है। और फिर आप देते हैं अपना aufnahmeprüfung। aufnahmeprüfung एक टेस्ट होता है जो आपको हर साल 2 दफ़ा होता है, ये विंटर सेशन में और समर सेशन में। 15 यूरो इसकी फ़ीस होती है और आप 10 यूनिवर्सिटियों में अलग अलग टेस्ट दे सकते हैं और देना भी चाहिए। 5-6 यूनिवर्सिटीज़ में, 3-4 यूनिवर्सिटीज़ में मैं प्रेफर करता हूँ। जितने भी मेरे स्टूडेंट्स यहाँ पे आते हैं मैं उनको मिनिमम 3-4 यूनिवर्सिटीज़ में टेस्ट दिलवाता हूँ, उसमें से आप कम से कम एक में तो पास हो सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ aufnahmeprüfung में होता क्या क्या है, कैसे कैसे टेस्ट होता है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताता हूँ मैं। और जो लोग सच में जर्मनी में आने के लिए इंटरेस्टेड हैं वो लोग ये वीडियो पूरी देखें, ये आप लोगों को बहुत हेल्प करेगी। तो aufnahmeprüfung ऐसा टेस्ट होता है जिसमें आपके 2 मेजर सब्जेक्ट्स होते हैं जिनका आपको टेस्ट देना होता है। एक होता है जर्मन और एक होता है मैथ्स। तो जो जर्मन होता है ना उसमें आपका usually fill in the blanks होते हैं, इतना मुश्किल टेस्ट नहीं होता। और मैं इसलिए कहता हूँ कि आप pakistan से जब करके आते हो B1 तक करके आते हो, एक तो आप यहाँ पर आ जाते हो B1 तक करके, वो एक तो वो कंपैटिबल लैंग्वेज नहीं होती। यहाँ पर आके जब आप B1 B2 C1 करते हो ना तो आप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हो। तो आप वो German fill in the blanks बहुत easy basic fill in the blanks होते हैं वो, जैसे यूनिवर्सिटियों में pakistan में इंडिया में एक एंट्रेंस टेस्ट होता है यूनिवर्सिटियों का, तो वो बहुत बेसिक टेस्ट होता है जिसमें आप लोगों को फिल इन the blanks करने होते हैं। मैक्सिमम यूनिवर्सिटी बोलती है एक लेटर लिख लो, या वो बोलती है कुछ सुन के आप बता दो कि ये क्या बोल रहे हैं, वो बहुत ईजी टेस्ट होता है। दूसरा जिसकी वजह से पाकिस्तानी और इंडियन लोग पास हो जाते हैं वो होता है मैथ्स। पाकिस्तानियों का मैथ्स बहुत स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट होता है और वो हम पिछले साल ही 12th हमने पास करी हुई होती है, और वो यहाँ आके हम जब मैथ्स का टेस्ट देते हैं तो उसमें ज़्यादा नहीं इक्वेशंस होती हैं, ट्रायंगल का एरिया निकालने का बोल देंगे, जो कि एक हमारे यहाँ 9th class के बच्चे को आता होता है। तो 12th तो बहुत पिछले साल ही फ्रेशली उसने 12th करी हुई होती है। उसके बाद होता यह है कि अगर आपके जर्मन में थोड़े से कम मार्क्स भी आ जाए तो मैथ्स में यूजुअली पाकिस्तानी और इंडियन स्टूडेंट्स के बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं, तो वो पास हो जाता है। और ऊपर से 3-4 यूनिवर्सिटीज़ में जब कोई कोई तो स्टूडेंट्स 8-8, 9-9 यूनिवर्सिटीज़ में भी टेस्ट देते हैं, मगर जब आप 3-4 यूनिवर्सिटीज़ में वो टेस्ट देते हो तो उनमें से बस एक में भी आप पास हो गए तो आप स्टूडियनकोलेग में घुस जाते हो। स्टूडियनकोलेग में अगली वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा सही तरीके से कि क्या होता है, उसका क्या क्या सिस्टम होता है। मगर अब मैं इसलिए बोलता हूँ कि आप लोग यहाँ आके लैंग्वेज सीखो कि अगर इन केस आप 3-4 यूनिवर्सिटीज़ में आपने टेस्ट दिया, आपके मैथ्स में भी ख़राब मार्क्स आए और आप जर्मन में भी फेल हो गए और आप वो पूरा फेल हो गए, तो अगर आप pakistan से सीख कर आते हो और यहाँ सिर्फ aufnahmeprüfung देने के लिए आते हो तो आपको वापस pakistan या इंडिया जाना पड़ेगा और फिर से तैयारी करके आना। इससे होगा ये कि आपका बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट हो जाओगे और मनी बहुत ज़्यादा आपका वेस्ट हो जाएगा और टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाएगा। अगर आप यहाँ के जर्मन लैंग्वेज सीखते हो और फिर आप यहाँ के इन केस यूजुअली तो 110% बच्चा पास हो जाता है जो यहाँ के लैंग्वेज सीखता है, क्योंकि वो बहुत आसान टेस्ट होता है, इतना मुश्किल नहीं होता aufnahmeprüfung। मगर इन केस अगर आप फेल भी हो जाते हो तो आप ट्राई अगेन कर सकते हो, आप रीटेक दे सकते हो। हर 6 महीने में वो सेशन होता है, जैसे आपने विंटर में दिया, आप समर में वापस अप्लाई करो, फिर से आप अपनी तैयारी करो या मैथ्स इंप्रूव करो, जर्मन की कुछ क्लासेस ले लो, जर्मन सीखो और फिर से वो टेस्ट दे दो और फिर आप पास कर जाते हो और फिर डायरेक्ट StudienKolleg में जाते हो। मैथ्स का टेस्ट 60 मिनट्स का होता है और जर्मन का टेस्ट 45 to 60 minutes का होता है। बेस्ड ऑन the university पे भी ये डिपेंड करता है। जैसे TU Berlin बहुत फेमस यूनिवर्सिटी है, उसका टेस्ट जर्मन का भी 60 मिनट्स का होता है, उसमें वो आपसे ह्योरन का भी टेस्ट करते हैं, जैसे वो बोलते हैं कि आप सुनो ये क्या बोल रहे हैं ऑडियो के अंदर और बताओ कि क्या होता है, या आपसे वो बोलते हैं कि एक लेटर लिख के दे दो। अब सपोज इन केस आपको लगता है कि आप नहीं पास कर सकते, आप ट्राई अगेन करके भी पास नहीं कर सकते, तो उसका दूसरा ऑप्शन होता है कि आप प्राइवेट StudienKolleg कर लो। जहाँ प्राइवेट की बात आती है वहाँ फीसेस की बात आती है, तो यूजुअली प्राइवेट StudienKolleg करने की आपकी 3000 से लेकर 6000 यूरो तक एक साल की फीस होती है। उसमें 2 सेमेस्टर्स होते हैं। अब दो तरह के प्राइवेट StudienKollegs होते हैं, एक होता है ऑथराइज्ड, एक होता है नॉन ऑथराइज्ड। नॉन ऑथराइज्ड ऐसे होता है जैसे कोई ट्यूशन क्लासेस पढ़ ली, वो जर्मन गवर्नमेंट से ऑथराइज नहीं होता, तो आप वो आपको करके वापस aufnahmeprüfung देना पड़ेगा। तो दो यूजुअली सिटीज़ हैं जहाँ पे ऑथराइज्ड aufnahmeprüfung का प्राइवेट इंस्टीट्यूट है, एक लाइप्जिग में और एक हाला में है। लाइप्जिग में जो इंस्टीट्यूट है उसका नाम है PSKL और हाला में जो इंस्टीट्यूट है उसका नाम है मिंग चेंग इंस्टीट्यूट, और वो प्राइवेट StudienKolleg करवाते हैं जो ऑथराइज्ड होता है। एक साल बाद उसके 2 सेमेस्टर्स होते हैं, एक साल का वो होता है, उसके 2 सेमेस्टर्स होते हैं, जो आप 2 सेमेस्टर्स करने के बाद आपका एक Verstellungsprüfung का टेस्ट होता है। जो Verstellungsprüfung जैसे इंटर की डिग्री है, आपकी 12th class की डिग्री है जो आप दिखाते हो यूनिवर्सिटी में, फिर आपको डायरेक्ट BACHELORS में टेस्ट मिल जाता है। मगर जो हाल में है मिंगचेंग इंस्टीट्यूट, वो आपको यूनिवर्सिटी में, होखशूलों में और फाखहोशूलों में एडमिशन देता है। तीनों में आपको एडमिशन आप उस Feststellung से आप अप्लाई कर सकते हो। और जो लाइप्जिग में है PSKL, वो आपको सिर्फ होखशूलों और फाखहोशूलों में पढ़ाई करने की इजाज़त देता है, आप उसके थ्रू यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं ले सकते। यूनिवर्सिटी, होखशूलों और फाखहोशूलों का यही डिफरेंस है कि यूनिवर्सिटी पढ़ने के बाद आप रिसर्च प्रोग्राम में जा सकते हो, मगर आप होखशूलों फाखहोशूलों पढ़ने के बाद आप जस्ट अप्लाइड साइंसेस का वो कोर्स होता है और आप फर्दर उसमें रिसर्च प्रोग्राम में नहीं जा सकते। मगर ये बहुत लास्ट रिजॉर्ट है, ये आपको बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए क्योंकि इसमें बहुत सारे पैसे आपको वेस्ट करने पड़ते हैं। यूजुअली आप लोग थोड़ी सी हिम्मत करो। देखो मैं हमेशा बच्चों जब मुझसे ये पूछते हैं कि मिनाल भाई जर्मन में टेस्ट देंगे हम तो फेल तो नहीं हो जाएंगे, देखो pakistan में आप टेस्ट देते हो, अगर आप पढ़ाई नहीं करते तो आप फेल होते हो। अगर आप पढ़ाई नहीं करोगे तो आप डेफिनेटली फेल होगे, भले वो आपके होम कंट्री हो या कोई और सी फॉरेन कंट्री। अगर आप पढ़ाई करोगे तो आप कैसे फेल होगे, कोई चांस ही नहीं है ना। अच्छा, तो हम फिर से इन अ नटशेल रिवाइज करते हैं कि aufnahmeprüfung क्या होता है। aufnahmeprüfung एक टेस्ट होता है जिसमें आप अपनी जर्मन कंपैटिबिलिटी शो करते हो। अगर आप इंजीनियर बनना चाहते हो तो मैथ्स का टेस्ट देना पड़ता है, अगर आप मेडिकल करना चाहते हो तो मैथ्स के बजाय जो आपका रिस्पेक्टिव मेडिकल का टेस्ट होता है वो होता है बायोलॉजी का। आपको घबराने की बात नहीं है, अगर आप जर्मन में बहुत वीक हो तो आप मैथ्स से वो कवर अप कर सकते हो और aufnahmeprüfung 110% ज़्यादातर स्टूडेंट्स पास कर जाते हैं और फिर उनको स्टूडेंट कॉलेज में टेस्ट मिलता है। साल में 2 सेशंस होते हैं और बेहतर यही है कि आप यहाँ पर आके जर्मन लैंग्वेज सीखो। आप pakistan से जर्मन लैंग्वेज सीख कर आओ और फिर यहाँ आके aufnahmeprüfung का टेस्ट डायरेक्ट नहीं दो, पहले यहाँ B1 B2 C1 करो और फिर यहाँ टेस्ट दो aufnahmeprüfung का, ताकि आप 110% वो पास कर जाओ। कोई बात नहीं, अगर आप 6 महीने ज़्यादा यहाँ पे पढ़ाई कर लोगे तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपका एक एश्योरिटी मिल जाएगी कि आप यहाँ पे पास कर जाओगे वो टेस्ट और आपको pakistan वापस जाना भी नहीं पड़ेगा। अगर आप pakistan से लैंग्वेज सीख कर आते हो और यहाँ बोलते हो कि बस मैं डायरेक्ट aufnahmeprüfung दूंगा और फेल हो जाते हो तो आपको pakistan जाना पड़ता है वापस। अगर आप यहाँ आके, वो एक स्पेशल उसका तरीका होता है, आपको ऐसे नहीं कि आप यहाँ आके लैंग्वेज डायरेक्ट सीखना शुरू कर दो, आपको pakistan से एक एडमिशन लेकर आना पड़ता है लैंग्वेज स्कूल से। इसलिए मैं बोलता हूँ pakistan से यहाँ लैंग्वेज सीखने का, और एक कंडीशनल लेटर लेकर आना पड़ता है एक यूनिवर्सिटी का, कि अगर आपने वो कंडीशनल लेटर में यही लिखा होता है कि आपका aufnahmeprüfung पास होना चाहिए और फिर आप StudienKolleg qualified होने चाहिए हो एक साल, तो वो यूनिवर्सिटी का पार्ट ही होता है। StudienKolleg भी आप एक यूनिवर्सिटी से जाके करते हो। I hope आप लोगों को ये समझ आया हो सारा। अगली वीडियो में StudienKolleg के बारे में बनाऊंगा ताकि स्टेप बाय स्टेप आपको पता हो कि क्या क्या होता है जर्मनी आने से पहले, आने के बाद कैसे अप्लाई होता है और क्या क्या होता है, किस किस तरीके के टेस्ट होते हैं। अगर आप लोग इस चीज़ को पसंद करते हैं तो please consider subscribing to my channel, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी। तो फिर I suppose आज के लिए इतना ही, फिर कल मिलते हैं ना। Peace out. और हाँ, वीडियो भी लाइक कर देना, उससे एल्गोरिथम में मेरा नाम ऊपर आ जाता है, तो ज़्यादा लोगों को आपकी वजह से फ़ायदा होगा, क्योंकि जब मेरी वीडियोज़ आएंगी तो ज़्यादा लोग देख पाएंगे। ओके।